तो नमस्कार दोस्तों, आज एफएमसीजी सेक्टर की एक बहुत ही strong company Nestle limited company ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स को पब्लिश कर दिया है। और क्वार्टर थ्री इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये कंपनी कैलेंडर ईयर को ही अपना फाइनेंशियल मानती है और उसी हिसाब से अपने फाइनेंशियल तैयार करती है। और बात करें नंबर्स की तो बहुत ही बढ़िया नंबर्स आए हैं। कंपनी ने रेवेन्यूज में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है और साथ साथ प्रॉफिट भी अच्छे से इंक्रीज किया है। अगर हम बात करें सबसे पहले इस कंपनी के रेवेन्यूज़ की, तो इस क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यूज आए हैं 4,591 करोड़ रुपीज़, जबकि पिछले क्वार्टर में ये चार हज़ार सैंतीस करोड़ थे और पिछले साल के सितंबर 2021 क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यू तीन हज़ार आठ सौ तिरासी करोड़ थे। यहाँ पे देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे काफ़ी अच्छी 14% ग्रोथ आई है और ईयर ऑन ईयर बेस पे भी 18% का काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है कंपनी ने अपने रेवेन्यूज के अंदर। उसके बाद बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो इस क्वार्टर में कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ रहे हैं एक हज़ार ग्यारह करोड़ रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में 819 करोड़ थे और पिछले साल के सितंबर 2021 क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यूज सॉरी ऑपरेटिंग प्रॉफिट 848 करोड़ थे। यहाँ पे देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 23% काफ़ी अच्छी ग्रोथ आई है और ईयर ऑन ईयर बेस पे भी 19% काफ़ी अच्छी ग्रोथ आई है कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। तो दोनों ही पैरामीटर में कंपनी ने काफ़ी स्ट्रॉन्ग यहाँ पे परफॉर्मेंस दिखाया है। इसमें बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, तो इस क्वार्टर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन आया है 22% का, जबकि पिछले क्वार्टर में 20% था और पिछले साल के सितंबर 2021 के क्वार्टर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 24% था। यहाँ पर देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 2% से बड़ा है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में देखें तो यहाँ पे 2% कमी आई है कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में। उसके बाद बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो इस क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट आया है छः सौ अड़सठ करोड़ रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में 515 करोड़ था और पिछले साल के सितंबर 2021 क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट 617 करोड़ था। यहाँ पे देखें तो रेवेन्यू के मुकाबले कंपनी ने प्रॉफिट में 30% ग्रोथ दिखाया है, जबकि रेवेन्यू सिर्फ 14% का इंक्रीज हुआ है, लेकिन कंपनी का नेट प्रॉफिट देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे 30% से काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है और वहीं ईयर ऑन ईयर बेस पे ये 8% से इंक्रीज हुआ है। इसलिए बात करें कंपनी के अर्निंग पर शेयर की, तो इस क्वार्टर में कंपनी की अर्निंग पर शेयर आ रही है सिक्सटी नाइन रुपीज़ थर्टी टू पैसा, जबकि पिछले क्वार्टर में 53.45 था और पिछले साल के सितंबर 2021 क्वार्टर में 64.03 पैसा था। यानी कि आप देखें तो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे यहाँ पे भी सेम नेट प्रॉफिट है तीस परसेंट ग्रोथ दिखाई कंपनी अर्निंग पर शेयर में और ईयर ऑन ईयर बेस पे भी यहाँ पे आठ परसेंट ग्रोथ दिखाई है। तो जैसे मैंने बात की थी, कंपनी काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आए हैं, कंपनी ने क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी ग्रोथ दिखाई है और साथ साथ ईयर ऑन ईयर बेस पे भी देखें तो लगभग सारे पैरामीटर में काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है, काफ़ी अच्छे कंपनी के ऑपरेटिंग और साथ साथ प्रॉफिट भी जो है वो इंक्रीज हुआ है।
अब बात करें कंपनी के शेयर प्राइस की, तो आज के डेट में कंपनी का शेयर प्राइस चल रहा है उन्नीस हज़ार आठ सौ रुपये। और बात करें इसकी वैल्यूएशन की, तो स्टॉक का जो पी वाई है वो 81 के आसपास चल रहा है कंपनी का, जबकि इंडस्ट्री का पी वाई 62 है, यानी कि इंडस्ट्री से भी ज़्यादा कंपनी की डिमांड है। वो इसी वजह से कंपनी काफ़ी अच्छी है, स्ट्रॉन्ग बिजनेस है, बहुत अच्छे अच्छे ब्रांड्स भी कंपनी होल्ड करती है। तो अगर आपने ऑलरेडी अपना पैसा इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है तो बहुत ही अच्छा डिसीजन है, आप इस कंपनी में होल्ड कर रखिए और लॉन्ग टाइम हिसाब से बहुत ही बढ़िया कंपनी है। और अभी भी हम देखें तो कंपनी के रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे आए हैं। और अगर आप नया पैसा इसमें इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो हम देख रहे हैं पी बाई बहुत हाई रेंज में है, तो थोड़ा सा हमें वेट करना चाहिए और सही टाइम का इंतजार करके फिर हमें अच्छे से इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। और साथ साथ और भी काफ़ी सारी डिटेल्स होती है कंपनी के बारे में, हमें वो भी चेक करनी चाहिए Invesment करने से पहले। तो इस तरह से कंपनी के रिजल्ट्स के बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और साथ साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.